हेलो दोस्तों, आज हम गांधी जी के जीवन परिचय के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। महात्मा गांधी जी का जीवन परिचय। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को ब्रिटिश भारत में गुजरात राज्य के काठियावाड़ जिले के पोरबंदर नामक स्थान पर हुआ था। इनके बचपन का नाम मोहनदास था। इनके पिता का नाम करमचंद गांधी और माता का नाम पुतली बाई था। इनके पिता पोरबंदर के दीवान थे। पुतली बाई इनके पिता की चौथी पत्नी थी, क्योंकि इनसे पहले उनकी तीन पत्नियों की प्रसव के दौरान मृत्यु हो चुकी थी। इनके भाई का नाम लक्ष्मीदास और करसन दास और एक बहन थी जिनका नाम रालियातबेन था। गांधी जी का वैवाहिक जीवन। उनका विवाह तेरह वर्ष की उम्र में ही हो गया था और उस समय कस्तूरबा चौदह वर्ष की थी। मई अठारह सौ तिरासी में इनका विवाह कस्तूरबाई माखनजी कपाड़िया यानी कस्तूरबा गांधी से कर दिया गया था। महात्मा गांधी जी के चार बेटे थे, हरिलाल, मणिलाल, रामदास और देवदास। 1944 में पूना में कस्तूरबा गांधी की मृत्यु हो गई। गांधी जी की शिक्षा। नवंबर सन अठारह सौ सतासी में उन्होंने अपनी मैट्रिक की परीक्षा उत्तीर्ण कर ली थी और जनवरी सन अठारह सौ अट्ठासी में उन्होंने भावनगर के सामलदास कॉलेज में दाखिला लिया था और यहाँ से डिग्री प्राप्त की। इसके बाद वे लंदन गए और वहाँ से बैरिस्टर बनकर लौटे। स्वदेश लौटकर उन्होंने वकालत शुरू की। महात्मा गांधी की मृत्यु और हत्यारे का नाम। 30 जनवरी सन 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा गोली मारकर महात्मा गांधी की हत्या कर दी गई थी। उन्हें तीन गोलियां मारी गई थी और उनके मुंह से निकले अंतिम शब्द थे, हे राम। उनकी मृत्यु के बाद दिल्ली में राजघाट पर उनका समाधि स्थल बनाया गया है। महात्मा गांधी जी उन्यासी साल की उम्र में वे सभी देशवासियों को अलविदा कहकर चले गए। महात्मा गांधी द्वारा रचित प्रमुख पुस्तकों के नाम। हिंद स्वराज, दक्षिण अफ्रीका में सत्याग्रह, मेरे सपनों का भारत, ग्राम स्वराज, सत्य के साथ मेरे प्रयोग, आत्मकथा आदि और भी पुस्तकें महात्मा गांधी जी द्वारा लिखी गई थी। महात्मा गांधी के आंदोलन। चंपारण सत्याग्रह 1917, खेड़ा सत्याग्रह 1918, अहमदाबाद मिल मजदूर आंदोलन 1918, खिलाफत आंदोलन 1920, असहयोग आंदोलन 1920, नमक आंदोलन अथवा सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930, भारत छोड़ो आंदोलन 1942।
आंदोलनों की विशेषता। गांधी ने जितने भी आंदोलन किए, उन सभी में कुछ बातें एक समान थी, जिनका विवरण निम्नानुसार है। ये आंदोलन हमेशा शांतिपूर्ण ढंग से चलाए जाते थे। आंदोलन के दौरान किसी भी प्रकार की हिंसात्मक गतिविधि होने पर गांधी जी द्वारा वो आंदोलन रद्द कर दिया जाता था। ये भी एक कारण था कि हमें आज़ादी कुछ देर से मिली। आंदोलन हमेशा सत्य और अहिंसा की नींव पर किए जाते थे। सम्मान व पुरस्कार। गांधी जी 1930 ईस्वी में टाइम पत्रिका द्वारा पर्सन ऑफ ईयर चुने गए थे। इनका नाम पांच बार शांति के नोबेल पुरस्कार के लिए भेजा गया, परंतु इनका चुनाव नहीं हुआ। गांधी जी के बारे में अन्य रोचक जानकारियाँ। नंबर वन, तीस जनवरी 1948 को नाथूराम गोडसे द्वारा गांधी की हत्या कर दी गई थी। महात्मा गांधी के सम्मान में 30 जनवरी को राष्ट्रीय स्तर पर शहीद दिवस मनाया जाता है। नंबर टू, गांधी जी के जन्म दिवस के अवसर पर 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के रूप में पूरे विश्व में अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस मनाया जाता है। नंबर थ्री, महात्मा गांधी अपने माता पिता के सबसे छोटे संतान थे। इनके दो बड़े भाई और एक बहन थी। नंबर फोर, अफ्रीका में महात्मा गांधी अपने सत्याग्रह के दौरान लगभग 1100 एकड़ में एक कॉलोनी टॉल्स्टॉय फॉर्म की स्थापना की थी। नंबर फाइव, महात्मा गांधी सभी भारतीयों से समानता दिखाने के लिए बिना सिले हुए कपड़े पहना करते थे और इस विषय पर उनका कहना था कि वो तभी अपने पूरे शरीर को ढक देंगे जब सभी भारतीयों के पास पूरे तन के लिए कपड़ा होगा। नंबर सिक्स, महात्मा गांधी के आंदोलनों के दौरान अंग्रेजी हुकूमत किसी को भी तस्वीर लेने की इजाज़त नहीं देते थी। इस पर अंग्रेजी शासन का यह मानना था कि तस्वीर से आंदोलन और बड़ा और व्यापक हो सकता है। नंबर सेवन, विश्व के इन सभी बड़े नेताओं ने गांधी जी के सिद्धांतों का पालन किया है। Aung San Suu Kyi, Nelson Mandela, Martin Luther King. Number eight, Gandhi ji को फुटबॉल खेल से बहुत लगाव था और दक्षिण अफ्रीका में महात्मा गांधी तीन फुटबॉल क्लबों के संस्थापक थे। नंबर नाइन, भीमराव अंबेडकर महात्मा गांधी के विरोधी थे, लेकिन महात्मा गांधी के आग्रह पर ही उन्हें संविधान सभा में शामिल किया गया था। नंबर टेन, स्वतंत्रता आंदोलनों के दौरान महात्मा गांधी तेरह बार गिरफ्तार हुए थे और इस दौरान उन्होंने सत्रह बड़े अनशन किए थे एवं लगातार 114 दिन तक भूखे रहे थे।
नंबर 11, 4 जून 1944 को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर से रेडियो पर महात्मा गांधी को संबोधित एक संदेश दिया, जिसमें उन्होंने ही सबसे पहले इन्हें राष्ट्रपिता कहा। नंबर 12, एप्पल कंपनी के संस्थापक स्टीव जॉब्स गोल फ्रेम का चश्मा महात्मा गांधी को सम्मान देने के लिए पहनते थे। नंबर 13, महात्मा गांधी की तस्वीर उन्नीस सौ छियानवे से भारतीय नोटों से छापी जा रही है। नंबर 14, महात्मा गांधी को नोबेल पुरस्कार कभी नहीं मिला है, लेकिन उन्हें पांच बार नोबेल पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया गया था। नंबर 15, 1930 में गांधी जी को अमेरिका के टाइम मैगजीन द्वारा मैन ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। नंबर 16, भारत में तिरपन प्रमुख सड़कों और भारत के बाहर 48 लड़कों का नाम महात्मा गांधी के नाम पर रखा गया है। नंबर 17, भारत की तुलना में नीदरलैंड में महात्मा गांधी के नाम से ज्यादा सड़कें हैं। नंबर 18, 12 अप्रैल 1919 को रविंद्रनाथ टैगोर ने महात्मा गांधी जी के नाम एक पत्र लिखकर भेजा, जिसमें पहली बार इन्हें महात्मा के नाम से संबोधित किया। इस वीडियो की सभी जानकारियां प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, तो आप इसे नोट करके रख लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।